वेलकम तो कुम्म्यूनिटी डीबेट आई यूर होस्ट हलीमा साधिया हमेशा की तरह हम पाकिस्तानी डाइस्पोरा के मतलिक बात करते हैं जो के नौर्थ अमेरिका के अंदर या वेस्ट के अंदर मौझूद है कैनेडा और अमेरिका के अंदर अभी रीसेंटली बहुत बड़ा एक वाक्या हुआ जो कि औरत मार्च को पाकिस्तान में औरत मार्च को लेके हुआ फिर इंटरनाशनल डे हमने सेलिब्रेट किया जिसके अंदर हमें इंटरनाशनल विमन की स्ट्रॉगल और उसके मतलिक बात क पाकिस्तान से जब हम मुनसिलिक होते हैं तो हम बात चलती है फात्मा जना से लेके राना ल्याकतली अखान जो हैं उनकी विमन एस्ट्रॉगल विमन राइट्स के लिए और फिर बात चलती है मार्वी सर्मत तक और वहां से आ के हम पहुंचने हैं इंटरनाशनल विमन इस वक नॉर्थ अमेरिका की दो बहुत ही खुबसूरत उर्दू की शायरात मौजूद हैं, शायदा हसन साहिबा और तस्नीम आपदी, दोनों अपनी अपनी फील्ड में कमाल की महारत रखती हैं, इसके साथ साथ पॉलिटिक्स और फेमिन राइट्स के ओपर गहरी नजर है, आप दोनों को मेरे आज के इस शो में वेल्कम, शायदा आप से बात शुरू करूंगी, खवातीन का आलमी दिन मनाया गया, और उससे पहले धमाका खेज, मारवी सरमत का सोशल मीडिया के उपर बहुत चच्चा रहा, आप क्या कहना चाहेंगे? अच्चा ये देखिए, बात ये है कि ये आपस में मसाबقت शुरू हो जाती है, मतलब, लेकिन मैं समझती हूँ कि काफी अर्से से खवातीन के जो, जो मसाइल हैं, उनको संजीदी से कभी लिया ही नहीं गया, पाकिस्तान में मैंने बहुत तवील अर्सा गुजारा, और माशरे ने किया, उसका ये सब नतीजा, ये सब अन्जाम है, क्योंके बहराल पाकिस्तानी सुसाइटी एक बहुत ही मेल शौवनिस्टिक सुसाइटी है, और वहाँ एक खास माइंड सेट काम करता है, तो अब ये जो फिलहाल जो कुछ हो रहा है, ये कोई बहुत प्लेजम चीजे नहीं हैं, मेरे जहन में हमेशा जिन्दगी का तसवर आता है, मर्द और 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 औरत के एक बहुतरी मिलाब से बनने वाला एक मिसाली माशरा, जिसमें आपके सारे रिष्टेनाते जो हैं साथ चलते हूं, क्योंके मैं समझती हूँ का औरत चाहे वो और लगंदा से स हमें देखना पड़ेगा कि ये घुसे का पसमंजर क्या है, ये कोई दो दिन में बिल्ट होने वाला तो गुसा नहीं है, इसकी एक पूरी दास्तान है, तो मारवी सहाबा के प्रोग्राम में ने जरा कम देखे इतिफाख की बात है कि मैं इन दिनों मसरूफ रही लेकिन मैं तकलीफ देरी थी वो खास तोर पर क्योंकि हम जो शेर कहने वाले या आर्ट के या एसास से जमाल रखने वाले लोग हैं, हमारी लफ़ों से बहुत association होती हैं, हमें अपने जजबाद की तहजीब करके अच्छा लगता है, हमें अगर गुसा भी आता है, तो हमें उस गुसे के इसहार के लिए हम एक मुनासिब पराया ढूंडने पर यकीन रखते हैं, तो जैसे के हम शौरा लिखने वाले आर्टिस्ट, इनकी जबान, इनकी जो तहजीब है, इनका जो इसहार है, उसको उस दाइरे में होना चाहिए, तो ये चीज़ की में एक कमी नज़र आरी ही, दो साल से मैंने महसूस किया कि प्रोटेस्ट सही है, असर में प्रोटेस्ट ये है कि जब एक महाशरे में इसकदर इस्तहसाल होता है, और वो मर्दों का भी होता है, तो उस वक्त ये दोनों सफरिंग ग्रॉप्स जाहना उनको खटे हो जाना चाहिए, और रियासत पर ये ज उन तकलीफों को बरदाश किया है, खुद बहुत सादा सी एक बात है कि मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट में थी, मुझे अंदाज है कि मैंने खुद कितनी तकलीफ जहनी बरदाश किया है, तो मुझे चाहिए वो कवानी, मुझे चाहिए कि उनकी इंप्लिमेंटेशन हो ऐसे कवानीन की जो बहसित इंसान मुझे डील करें, वो मुझे ये न बताएं कि मैं एक औरत हूँ, लहाज़ा मुझे हचीज में किसी मर्द को फॉलो करना है, तो ये चीज़ जो थी न, वो बहुत ही आपके लिए हुमिलेशन का सबब बनती है, अगर आप जहीन हैं, आप बाश्यूर हैं, आप असास हैं, और आप माशरे के एक एक एहम फर्द हैं, तो आपके साथ ये जो रवाया, डिस्क्रिमनेशन का इसकदर रवा रखा जाता है, हमारे हाँ, तो असल में ये प्रोटेस्ट उसके खिलाफ है, अब इसकी बहुत सी शकलें सामने आ रही हैं, इ मिलके वाकी बहुत संजीदा मामला थे, इनको आपको संजीदगी से रियास्त के ओपर दबाव डालें, रियास्त को चाहिए कि वो कवानीन जो कवानीन पास भी किये गए हैं, खवातीन के हक में, उनकी इंप्लिमेंटेशन नहीं हो रही, उनके ओपर काम करने वाला कोई न हैं, तो यह चीज़ा वहां बिगडी हुई हैं बहुत साथा, मैं समझते हूँ कि मैं इसी पर्स्पेक्टिव में देखती हूँ इसको, तस्नीम आपकी तरफ आउंगी, International Women Day का मतलब यह है कि दुनिया में जहां जहां औरत मौजूद है, वो इसको celebrate करती है, इसमें वो अप काबला शुरू हो जाता है, मैं नहीं समझती कि यह मुकाबला होता है, यह एक्वालिटी जो है, यह मुकाबला नहीं है, यह राइट्स का इशू है, मिन्टैलिटी का इशू है, कैसे आप इस पर क्या तबस्रा करेंगी, आप यह शायदा ने जैसे कि गुफ्तगू की और उसमें जो बात नहीं ने कही और यकीना उसमें बहुत सारी बातें जो है ना, उससे मैं काफी हद तक मुत्तफिक हूँ, पहले तो हमें यह देखना होगा, कि यह जो तहरीक निस्वा जिसको हम अर्दू में कहते हैं, फेमिनिज्म जो है, यह इस तहरीक का मकस्द क्या है, दुनिया में पूरे, आ यह यॉरप से शुरू हुई थी, यह तो सब को पता है, और यह उसके बाद तकरीमां साड़े तीन, चार्सौ साल से यह जो कोशिशें जारी हैं, कि औरत को उसका एक मकाम दिया जाए, बिल्कुल दिया जाए औरत को मकाम, मैं यह समझती हूँ, मेर यह इश्राफिया का मसला है, देखें, ना सारे मर्द हाकिम और जाबिर हैं, और ना सारी ओरतें मजबूर और महकूम हैं, इसलिए कि ना माशरे के अंदर एक ही वक्त में मर्द जालिम भी है, और मजलुम भी हो सकता है, और इसी तरीके से औरत का है, क्योंकि यह जो हमारी जो हम हुकुक मांगते हैं अपने, किसी भी हवाले से, वो हम किसी फर्द से नहीं मांगते हैं, उसमें जो हमारी जंग या जो हमारा इतिजाज होता है ना, वो हमारा निजाम के खिलाफ होता है, सिस्टम के खिलाफ होता है, ये जो कोहना रवायात हैं, हमारे मुल्क में ही दे بنا ہے یہ تو ہمارے گھروں کی تربیت ہے یہ ایک سماج ہم نے خود ہی سے بنا لیا ہے کہ جس میں ہم کہتے ہیں کہ یہ بیٹا ہے بیٹیوں کو کہتے ہیں تم بیٹی ہو نا تم ذرا آہستہ آواز میں بات کرو تمہاری اس بات کو لوگ پسند نہیں کریں گے تم زیادہ دیر تک باہر نہیں رہنا لوگ کیا سوچیں گے کیونکہ ہم نے خود ایک سماج بنایا ہے اس میں بھی مرد اور عورت دونوں کا ہاتھ ہے کوئی بھی سماج جب بنتا ہے ہاں یہ ضرور ہے کہ اس میں ظاہر سی بات ہے مرد کیونکہ خاندان کا سربراہ ہوتا ہے اس وجہ سے وہ ہر طور پر حاکم بھی ہو جاتا ہے عورت بھی ہوتی ہے سربراہ بہت جگہ بلکل عورت بھی ہوتی ہے بہت جگہ تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اپنے جو جس جو جس ماحول سے مطابقت رکھتا ہے نا اس کے اسی حوالے سے وہ ہیں مسائل چند ایسے ہیں جو پوری دنیا میں عورت کہیں پہ بھی عورت ہے اسے جیسے آہ تنخواہ جو ہے یا بحیثیت آہ یعنی کام کرنے والے کے اگر آپ دیکھیں تو عورت جو ہے وہ کچھ جگہ ایسی ہے کہ جہاں پر یہ سوچا جاتا ہے کہ بجائے اس کے کہ عورت کو پوائنٹ کیا جائے مرد کر لے گا ابھی بھی ہے یہ ہمیں یورپ اور یہاں پہ بھی نظر آتا ہے جس وقت سیلیکشن ہوتا ہے نا اور ہم تو کیونکہ یہ نہیں ہوتا ہے اس کی وجہ ہے اگر آپ غور کریں تو ابھی تین ساڑھے تین سو سال کی جد و جہت کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہے یہ اتنا پرانا معاشرہ کیا اس معاشرے میں کوئی میتمیٹیشن نہیں تھی عورت کیا کوئی سائنس دان عورت نہیں تھی کیا کوئی عدیب فلوسفر عورت نہیں تھی کیونکہ مرد کا نظام تھا اس لیے اس نے اسے تاریخ کے گرد کے نیچے ہی رہنے دیا وہ نکل ہی کے نہیں آئی اب جب نکل کے آنا شروع ہوئی ہے تو عورت کی صلاحیتیں بھی سامنے آ رہی ہیں اور جب صلاحیتیں سامنے آ رہی ہیں تو اس وقت سے بہت زیادہ اس چیز کی ضرورت ہے کہ ان صلاحیتوں کو منفی اس پہ مت خرج کریں یہ بہت اہم بات ہے کہ جو صلاحیتیں اس وقت ہمیں کیونکہ بہت تیزی سے اپنا سفر تیہ کرنا ہے اور ہمیں مل کر خواتین کو مل کر چونکہ سفرنگ ویمن جو ہیں ان کی تعداد لا تعداد ہے اور ان میں سے جو باشور خواتین ہیں اور جو صاحب فکر خواتین ہیں جو نالیج رکھتی ہیں ویسٹرم رکھتی ہیں ان کی تعداد نسبتاں کام ہے تو ان کو خواتین کو اپنے آپ کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا کیونکہ بہت سارے لوگ کو تو اپنی سفرنگ کا اندازہ بھی نہیں ہوتا اس بات کو ہم جوڑیں گے واپس بات کسی اور طرف نکل گئی ہے ہم واپس پاکستانی ڈائسپورہ کے اوپر آئے گے خاص طور پہ کیونکہ انٹرنیشنل مومنٹ تو چلتی ہیں وہ ہوتی ہیں لیکن ہم کمیونٹی ڈی بیٹ کے اندر بیٹھے ہیں تو ہمیں یہ ڈی بیٹ کرنی ہے کہ پاکستانی ڈی سسائیٹی کے اندر کیونکہ ہمارے وہاں پہ evolution ہم کلوبل دنیا سے کٹ کے نہیں رہ سکتے اور عورت کے اوپر معاشی ذمہ داری بھی بہت بڑھ گئی اور جہاں عورت کو discrimination ہے jobs میں وہاں بہت ساری سطح پہ عورت کو جلدی jobs بھی مل جاتی ہیں کیونکہ وہ کام پے کے اوپر بھی کام کر لیتی بہت سے کام کر سکتی ہیں اس پہ آپ کیا کہیں گے کہ rv co png ہم کسی point پہ ہیں ہمارے کیا مسائل ہیں اور وہ کیوں اب تک address نہیں ہو پا رہے آپ میں سے کوئی بھی کہنا چاہیے شاید میرا خیال ہے کہ اس میں اگر آپ اجازت دیں تو میں بتاؤں اس پہ اس میں سب سے بنیادی بات تو یہ ہے پھر میں کہوں گی کہ دونوں طرف سے غلطیاں ہیں کہیں کہیں پر عورت عورت ہونے کی ریائت اٹھاتی ہے اور کہیں پر مرد جو ہے نا اس بات کو محسوس کرتا ہے کہ یہ کیونکہ عورت ہے نا تو اس لیے جیسے کہ ہمارے ماحول میں جنسی احراس کی جو ہے یہ ایک بڑا بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ہم جب کام کرنے جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو نظریں ہیں نا ہم اگر ایک کامیاب پروفیسر ہیں ٹیچر ہیں ڈاکٹر ہیں اپنے کلیس کے درمیان ہمارا ایک مقام ہے تو پھر ہمیں مرد اور عورت دونوں کے نظروں کا بہت وہ کرنا پڑتا ہے اس لیے کہ ہم ابھی اس بات کے عادی ہی نہیں ہیں کہ عورت جو ہے وہ ایک باصلاحیت فرد بھی ہو سکتی ہے یعنی فرد کے طور پر انڈویجول کی حیثیت سے جینڈر ایکوالٹی کے اندر کوئی کام نہیں ہے اور نہ صرف کام نہیں ہے بلکہ چیلنجز ہیں اور پڑھے لکھے مردوں میں بھی اس قسم کی تنگ نظری کیونکہ ایک جو ان کا مائنسٹ بنا ہوا ہے میں تو بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگوں سے ہی یہ مشکلات سمجھتیوں کے قواتین فیس کرتی ہیں کہ ایون ان کا بھی جو اندر کا مرد ہے نا وہ ان چیزوں کو برداشت نہیں کرتا کہ کوئی عورت صلاحیت کے بنیاد پر آگے بڑھ جائے تو ان کے اندر ایک ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ہم سرپرستی کی طور پر ہم ہوں اگر ہم نہ ہوئے تو یہ چیز نہیں ہو سکتی لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اب مردوں میں بھی یہ بات notice کی جا رہی ہے یہ زندگی جس طرح کے نئے challenges کے ساتھ سامنے آئی ہے اور اب جس طرح global دنیا ہم پر کھلی ہے تو خود ہمارے اپنے گھروں میں ہمارے اپنے بچے جو ہیں ان میں بہت بڑی تبدیلی آنی شروع ہو چکی ہے اور آج کی عورت کا چونکہ focus آئندہ آج کی عورت کیا عورت کا focus اپنی آئندہ نسلوں پر بھی equally ہوتا ہے وہ جو وقت کے رشتے ہوتے ہیں ان کے ساتھ ساتھ وہ آنے والی نسلوں کی چونکہ وہ پرورش کر رہی ہوتی ہے تو وہ ان کی ذہانتوں کو بھی تحفظ دینا چاہتی ہے تو ماں باپ کو equally اب اگر اس طرح کا کوئی confusion ہوتا ہے تو وہ دیکھتے ہیں کہ پھر بچوں سے ان کا ربط ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے تو آج کی عورت کو تو بہت سارے challenges کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور میں سمجھتی ہماری society میں کافی بڑی تعداد میں اس طرح کی خواتین اب حمد سے آگے بڑھ رہی ہیں اور ان کی ہم خیال خواتین ان کا ساتھ بھی دے رہی ہیں مگر میں اس میں وہی بات جو تصنیم نے بھی اس کو point out کیا کہ ہمیں بہت زیادہ اس میں resistance یہ show کرنی پڑے گی کہ ہم focused رہے ہیں اپنے purpose پہ کہ ہم کیا achieve کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ یہ جو اس طرح کے مبایسے ہوتے ہیں یا اس طرح کی تو ایک گروپ مردوں کا پھر الگ سے بن جاتا ہے اور پھر خواتین کا الگ سے بن جاتا ہے ابھی ہم رسلے میں آ رہے تھے تو ہم یہ بات کر رہے تھے کہ میرا اتفاق سے چکے education سے تعلق رہا مستقل تو میرا interior sin میں بھی جانا رہا interior پنجاب میں بھی جانا رہا اور میرا دل ہمیشہ یہ دیکھ کر کرتا رہا کہ ہماری تمام governments کی موجود کی کے باوجود جنہوں نے جمہوریت کے سارے معاملات چلائے اپنے خیال میں اور اتنے نمائندے اور خواتین اور یہ ہمارے سارے ان شہروں کا ابھی تک وہی حال ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ذہنی طور پر کوئی تبدیلی آ نہیں رہی جہاں تک یہاں کے میں سمجھتی ہوں North America اور یہاں پہ جب ہم آتے ہیں اور دنیا ہم پر کھلتی ہے تو دیکھیں یہ جو عورت نے یہاں پر ایک حیرت انگیز ترقی کی ہے یہاں کی عورت میں تو ساری movement جو ہماری طرف چلتی ہے وہ یہاں کی اثرات کے تحت ہی چلتی ہے یہاں پہلے ہوتا ہے جیسے 1936 میں غالباً جب وکٹوریا و کامپون یہ بات کہی تھی Latin America کی جو تھی اور انہوں نے ایک بڑے اس سے خطاب کرتے ہوئے اجتماع سے کہا تھا 1936 میں کہ یہ اب تک ہم مردوں کی گواہی پر چلتے رہے ہیں کیونکہ ہم لکھتے ہیں مرد گواہی دیتا ہے اور مرد ہماری زبان جو کچھ ہم لکھتے ہیں وہ اپروف کرتا ہے اب ہمیں اپنی گواہی خود دینی پڑے گی ہمیں خود لکھنا پڑے گا کہ ہم ہم کیا محسوس کرتے ہیں ہماری محسوسات کیا ہیں ہماری sufferings کیا ہیں ہمارے genuine problem کیا ہیں کیونکہ biologically اور historically تو عورت الگ الگ معاملات سے گزری ہوئی ہے نا اس کے مسائل biologically بہرحال الگ ہوتے ہیں لیکن مردوں میں اس کا بہت کم احساس ہوتا ہے تو یہ چیزیں یہ awareness جو ہے نا یہ شروع تو ہو چکی تھی لیکن ہمارے ہاں اب آئی ہے آہستہ آہستہ اب جیسے میں اپنے بچوں کو دیکھتی ہوں کہ وہ اپنی وائفز کا ساتھ بھی دیتے ہیں یہاں تک کہ ان کے جو بعض personal معاملات ہوتے ہیں بیمار ہوتی ہیں کچھ بھی تو ان کو پتا ہوتا ہے کہ وہ کیا problem face کرے ہیں اس سے پہلے کی generation میں میں نہیں سمجھتی کہ مردوں کو کچھ اتنا پتا ہوتا ہوگا کہ ان کے گھر کی عورت ہے اس کی typical ایک بیٹی ہے بہن ہے بیوی ہے اس لیے ہم اس کے custodian ہیں یہ mentality ہے بہت سے مردوں کی جو یہ چاہتے ہیں کہ ان تمام رشتوں سے منصرک ذمہ داریوں سے تو ان کو فرار ہے ان حقوق کی acceptance سے کیونکہ اس میں بھی بہت depth آتی ہے لیکن اس کے بدلے میں وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنی power اپنے پاس رکھیں اس کے سلسلے میں ہم بات کو آگے بڑھائیں گے international women کیا سوچتی ہے اور اس کا ہمارے ڈائسپورا پاکستانی ڈائسپورا پہ کیا اثر ہے وہ intellectual خواتین جو literature میں struggle کرتی ہیں ان کے کیا مسائل ہیں جھڑے رہیے آتے ہیں بھکفے کے بعد موسیقی वेल्कम बैक टो कम्यूनिटी डीबेट हम अपने सिलसले को वहीं से जोड़ेंगे जहां हमने तोड़ा था कि मर्द बाप है भाई है बेटा है शोहर है औरत बीवी है माँ है बेहन है बेटी है हर किरदार का एक अलग रोल है और उसको एकसेप्ट उसके हक के साथ इंडिविज्वल टू इंडिविज्वल दिया जाने चाहिए मेरे साथ मौझूद हैं बहुत ही अच्छी शायरात दोनों बहुत ही हमारी काबल खवातीन हैं आज हम बात अब शुरू करते हैं कि ये किरद आपने वक्फे से पहले बात की कि आदमी पावर होल्ड करना चाहता है तो लिट्रिचर के हवाले से जब आपने लिखना शुरू किया तो आपको कैसा लगा क्योंकि दानिश्वर किंसिडर किया जाता है कि उसका थोड़ा सा मुक्तलिफ रविया होता है तो एज़ विमें विमें राइटर विमें पोईटिस आपका क्या एक्सपिरियंस देखिन मैं इस मामले में खुद को बहुत ज़्यादा खुश्खिसमत ही करार दोंगी क्योंकि मेरी जितनी भी एंकरेजमेंट आई है मुझको जो भी प्रोमोट किया है वो चुके आपकी अपनी फैमिली अदबी लोग और शेरी जौक के लोग बहुत आती जाते थे तो उनको मुझे डायलॉग करना बहुत अच्छा लगता था और मुझे उनसे डायलॉग करना तो मेरी जो शायरी को सपोर्ट मिली के घर के एक सीनियर मेंबर ने या मेरे दादा ने मुझे सबसे ज़ादर सपोर्ट किया ठीक है अचा उनके कहने पर ही मैंने लिखना अपना जारी रखा और उसके बाद मुझे फर्दर जो मैं जब मेरा खैल है कि मैं यूनिवर्सिटी कर प्राइची उनुर्स्टी जाने वाली अपनी फैमिली की ननियाल की तरफ से पहली लड़की थी तो उससे पहले लोग कॉलिज तक बस पढ़ लिया या मतलब मेटरिक कर लिया या बहुत से बहुत कॉलिज तक चले गया लेकिन क्यूंके मुझे जाना था एक को एजूकेशन म पाती है अदा जाफरी परवीन यह सब लोग मेरे हिस्से के कांटे चुन चुके थे तो मुझे इतना रास्ता हमबार था तो मुझे अपनी जगह बनानी के लिए वो जद्व जहती करनी पड़ी जो मेरी सीनियर खवातीन को करनी पड़ी होगे लेकिन जब मैं अदा जाफर यूनी के नाम से लिखा पिर उसके बाद उन्होंने जब अपना लिखा तो उनका भी मकसद कहने का यह कि उनके जमाने से फिर ये खवातीन अपने नाम से लिखती रही और पिर सामने आई तो वो हमारी समझे सरखेल के तोर पर पर जहराप आएं पर फैमीदा आएं तनवो से लिखा है और क्या हसीन लिटरेचर बना है क्योंकि मर्द ने भी रियलाइस कर लिया कि ये रुख तो हम लिखी नहीं सकते थे जो औरत ने लिखा तो औरतों पर दर्वाज़ा खुलने का उनकी तहरीरों के जरिये जो है औरत ने अपने महसूसात लिखे अपनी अबसूरद बात की और जब हम ये बात मान लिते हैं कि औरत बहुत मस्बूत है तो फिर हम उसकी उसकी क्रियेटिविटी पर शक्ति हम उसको अन लिमिटेड जिस तरह हमारी किसी मर्द कुरा तो लैंड हैदर नहीं एक दफा कहा था कि जरूरी नहीं होता कि आप हर चीज़ एक्सपीरिंस की भी ही लिखते हैं एक बड़ा राइटर वो होता है जो वो एक मर्द बड़ा राइटर वो है जब वो दर्दे जह को उसी तरह लिख सके जिस तरह के एक औरत महसूस करती है यही तो क्रियेटिविटी है क्योंकि तखलीकियत जो है ना जो क्रियेटिविटी हमेशा इन्सान के इवन कुरत अलाइन हैदर का आपने जिक्र किया उन्हों ने जिस तरह तारीख को लिखा है और क्या-क्या जाविय जिन्दगी के लिखे हैं उनको वह मैं नहीं समझती कि उन्हों ने कोई औरत बनके लिखा है उन्हों ने वहासियत एक जहीन बाशूर तस्मीम आपकी तरफ आउंगी अब हम वापस आते हैं कैनडा अमेरिका की तरफ आप यूए से आई हुई है हमारे पास यहां पे हमारा डाइस्पोरा और जब हम देखते हैं कि हम एक बिगर ससाइटी में आते हैं काम बहुत हुआ है एक बहुत बड़ा चैलेंज है क्योंकि जदीद अब्जर्वेशन के साथ नेया लिटरिचर तक्लीक होता है नए ख्यालात आते हैं लेकिन क्या आप समझ नहीं हैं कि हमारे डाइस्पोरा में जो खवातिन काम कर रही हैं लिख रही हैं उसमें माइंड सेट मर्दों का मुक्तलिफ है कुछ इस एक्सपोयर से या उ जदीबी एतिबार से अपने माशरे से मनसलिक होता है क्योंके और वो चाहिए मर्द हो या औरत हो लिखने वालों की एक अपनी दुनिया होती है जो वो चाहते हैं कि दुनिया ऐसी हो जाए उनकी ये खौईश होती है ये खोईवी जन्नत गुम गश्ता जो है इसके लिए को सारे काम कर रहे होते हैं कि जो कुछ जहन में एक तखलीव की होाले से ना वो कर रहे होते हैं तो बात यह होती है कि लिख रहे हैं और बहुत ज्यादा तो अभी इस तौर यह वैसे तो भी जो आप लोगो ने लिए कुरतलय अन्हादर का जिसे नाम लिया जिस जिस तloe यहां इसमत ने लिखा इसमत चुक्ताई ने फैमीदा रियाज ने निसायत के हवाले से जो बड़ी यानि उनके पर जिसको कहते हैं उनी ने रद की गई शायरी बिल्कुल वो है या उनका उनकी आप बीती है कि शुरापा की कि शुर्नाही बहुत बहुत बड़ी फैमीनिस्ट और बहुत स्ट्रगल किया उन्होंने सारी जिसके साथ वो बुरी औरत की कथा जो है तो वो सारी चीज़े जो है वो लिख तो रहे हैं माशरा कितना कुबूल कर रहा है हमें ये दिखना है असल में लिखना तो उसके लिए बात यह होती है कि शायरी जो होती है ना वो रफ़ता रफ़ता पत्रों की तरह ना पिलाई जाने वाली चीज़ होती है इसका पूरा गलास नहीं पिला देते हैं पूरा गलास पिलाने से क्या होता है कि वो नशा जो होता है ना वो उसी तरह चड़ता है उसी तरह उतर जात है अगर तेहरी बहुत तेजी आपदिया जाती है तो वो से नीज़े कोई इनकुलाप आप देख लें अगर इनकुलापती ही से आया है तो वो पिर अपने असल पहुत जल्दी खत्म भी खर देता गए तो इसलिए लिखने वालों ने तो लिख रहे हैं अभी आज के दोर में लिख रहे हैं में साथ शाहिदा बैठी मी हैं फात्मा हसन हैं इसी तरीके से और हैं हमारे पाकिस्तान के हवाले से जो किस पर लिख रहे हैं जो हमारे समाजी मसाइल हैं कारोकारी पर हम लिख रहे यंग जो बिल्कुल नाबालिक लड़कियों की जो शादियां हो रहे हैं उस पर लिखा जा रहा है मसलसल लिख रहे हैं कारोकारी पर लिख रहे हैं इसी तरीके से ना औरत के जो औरत का जो कुरान से शादी होती है ये हमारे मसाइल हैं जिस पर लिखा जा रहा है अच्छा हुआ ये है कि हम चाहे अमेरिका आ गए हो यहां आ गए हो हम उटकर खुद आए हैं अपने सासा कुछ लोग हैं वो तहजीब भी ले आए हैं वो उस खोल में से निकलना नहीं चाहते ये एक बड़ा तसादम है नई निसे के और उनके दर्मियान जब तक वो उसमें से निकल कर एक मैना रवी की चाल नहीं चलेंगे ना मसाला हल नहीं pewno होगा और उसके लिए ये है कि अन्हें आग़ बढ़ना है और कुछ पिछली नसल को ना उनको समझना होगा कि हमारे हमसे पहली नसल क्या थी तो हमें मीरा ख्याल है कि उसे फिक्षन के जरिए शायरी के जरिए एक अच्छा वह है कि जो हम तस्विर दिखा सकते हैं और ये बता सकते हैं कि क्या तबदीली हुई है क्या तबदीली आ रही है आज हम जिस तरीके जे से अपने हुकुक के लिए शायरी में ये अफसाने में बात कर रहे हैं य दिन पहले बलके पहले तो और्व के नम से Лिखा इम नहीं पड़ी तबदीली आई ये और ये इसके पीछे जो होता है ना ये रुजहांसाज लोगों का ट्रेंस्टेटर जो होते हैं ना वो काम करते हैं और यकीनन वही कांटे उठाते हैं हमारे जमाने के कुछ और मुश्किलात हैं उनके जमाने की कुछ और थी हमारे जमाने में इस जो मसाइल हैं जो आज के खावतीन के नारे हैं उनको हमें एक मौडरेटर की हैसियत से ना समझाना पड़ता है कि इस नारे के पीछे क्या सोच है इस नारे को औरत ने क्यों इस्तेमाल किया है ये बहुत बड़ी ये इसको हम अपनी तहरीरों में पेश करते हैं और उसे पसंद भी किया जाता है और कहीं कहीं रत कर देते हैं उसे भी यह देखे जैसे मैं एक बात कहना चाहूंगी कि अभी इस नारे को पर इतनी बातें की गएं कि हमारा जिसम हमारी मर्जी मुझे नहीं लगता कि इसके अंदर कोई वैसा पहलो निकलता है नेगेटिव बहुत कि हमारे माश्रे में जिंसी इस तहसाल की तो कोई हदी नहीं है और क्या ये छोटी-छोटी बच्चियां हैं इनके साथ इस तरह क्या सलोक होता है तो अब वह जो बात कहने वाला है उसने तो अपनी बात इस तरह से कही है लेकिन आपने उसको किस कॉनोटेशन में महसूस किया और आपने उसके कितने रंग निकाल दी ये आपकी माइंड स पर है तो मैं इस चीज़ को कहती हूं कि देखे शायर बहुत नर्म नाजुक जजबात के लोग होते हैं हम लोग लिखने वाले जानते हैं कि हमारे दिलों पर क्या गुजरती है तो आप यह देखिए कि हमारे हाँ जो नारे की शकल में शायरी नहीं की जाती शायरी आपकी दि और की शक्सियत का अपना हुसन है इन दोनों हुसन के दोनों अफराद के मिलने से एक खानदान वजूद में आता है खानदान में इंतहे खुबसूरत रिष्टे मौजूद होते हैं तो मैं यह कहती हूं कि पहली बुनिया तो घर हुआ जो औरत का खाव होता है मैं नहीं सम पूरा माशरा आप यह देखेंगे कि गुजचता इस अफरा तफरी में हुआ यह कि लोगों के अंदर के जो वो खाप थे वो बिखर गये और वो जो एक माशरे को खुबसूरत देखना चाहते था और मिसाली वो वो माशर उस तरफ जा नहीं रहा यहां मैंने देखा है हमा हमारी नसीम स्यद है उन्होंने बहुत तकाम किया हमारी बहुत ख़बसार इशारा है । होती है इश्रत होती है नियॉर्क में हुमैरा होती है यहां और बेशुमार हमारी शायरा तस्नीम है अब इन सब लों की सोचों का आप जमा करेंगी तो आप कहेंगी कितना कि चीज़ों को हमें एक नए प्रिस्पेक्टिव में देखने देखना पड़ेगा मर्दों को भी और इसको मिल जुल के काम करना होगा इसमें यह दर असल एक माइंड सेट के लिए कहा गया था क्योंकि शादी के रिश्टे में भी यही बात लेकर आयते के सेक्शल प्रॉब् अगर इसमें इस तैसाल हो और फिर बात बिलकुल बदल गई और किसी और उस पे एनिवेज यह बहुत लंबी बहस है ना खतम होने वाली और यह काम भी ना खतम होने वाला है हमारा वक्त जो है वो खत्म हो गया अब जल्दी जल्दी आप दोनों से रिक्वेस्ट है कि आख इसम का उन्वाने रक्स फुसूं मैं जो मश्रिक के शबिस्तानों में मसलूब हुई मैं जो मेखाने मगर्ब से भी मनसूब हुई पहले तगदीस के नामों पे मेरा सौदा हुआ अपनी हुर्मत का मैं तावान अदा करती रही अब भी बाजार तसर्फ में बहुत सस्ती मैं वो बाजार जरूरत की हूँ जिन से मतलूब हबसे बेजा में जिसे रखता है उसका महबूब जिसम ही जिसम बनाई गई तस्वीर मेरी खौब दर खौब ही लिखी गई ताबीर मेरी हलका दर हलका बदलती रही जनजीर मेरी एक खराबे में ही होती रही तामीर मेरी दाइरा वार मेरा रख से फसूं जारी है रद तश्कील तमना हजीन तारी है मैं आपको एक नजम सुना देती हूं क्योंकि मैंने मश्रिक और मगरिब दोनों के माश्रूम पर नजर रखी ना तो मेरे लिए सबसे वड़ा चैलेंज ये था कि अब मेरे आइंदा नसल को मैं कैसे आगे लेके चलूंगी तो एक नजम है उसका उनवान है आगही का जाइका कि न में अफसानवी किरदार किस्सों का नाब मैं रूप की रानी ना सावत री जमानी के नए दानिश्कदे में ये मेरा चहरा नई और तक चहरा मैं एहदे नो की परवर्दा कलम से आशना हस्ती, हुनर की आशिकी में मुटिला हस्ती, खुद अपनी आगही के जायके पहचानती हूं, और अपने एहद की सची गवाही हूं, अदब और जिन्दगी के पारखों ने कह रखा है, सोचना ही जर्म है मेरा, मगर मैं फिर भी गो मौसम तका पहुंची, अदब और जिन्दगी के पारखों ने कह रखा है, सोचना ही जर्म है मेरा, मगर मैं फिर भी गोयाई के इस मौसम तका पहुंची, मेरे हमरा एक छोटा सा घर चलता रहा है, जिसको मैं इतनी बड़ी दुनिया के महवर तक उठा लाई, मुझे मालू मौसम है, उस कोक से इस कोक तक बेटी से मा बनने तलक का फासला क्या है, चटखती हटियों दुखते हुए दिल की माईयत में गुजरती जिन्दगी का ह।सला क्या है, ये दुनिया जो नई तर्तीब के साचे में ढहलती जा रही है, इसके गमनाम गोशे में मुझे अपने जिगर गोशों को रमज जिन्दगी क्यों कर सिखाना है, उन्हें हर खौफ से कैसे बचाना है, कोई अगला कदम कैसे उठाना है, मुझे कोमों की तगदीरों की इस तकसीम में आइन दगा का कुछ न कुछ सामान करना है, मुझे जिन्दगी को कुछ न कुछ आसान करना है, मेहदेनों की परवर्दा, कलम से आशना हस्ती, हुनर की याशती में मुटला हस्ती बहुत शुकरिया आप दोनों का आज की इस प्रोग्राम में शेक्ट का और अपने कैलाथ के इसार का बहुत शुकरिया आप तो नाजरीन, खवातीन, खास तोर पे इस वक्त हम जिस 21st century में रह रहे हैं, इसमें अब हर चीज में तबदीली है और उसके साथ हमने कैसे चलना है, यह सवाल बहुत एहन है, जब तक हम gender equality में औरत को बराबर समझ के बात नहीं करेंगे, जब तक हम यह accept नहीं करेंगे, कि अब productivity से चीजें आगे की तरफ चल रही है, intellectual capacity beyond आपके जिसमों से बाहर है, उससे बाहर निकल के सोचना है, तब तक हम कुछ भी अचीव नहीं कर सकते, आज का यह program हमाई साथ देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया